मेरे सेयन वॉरियर्स विंटर्स का सबसे सेक्सीएस्ट क्लोथिंग पीस यानी कि Hoodies And Sweatshirts उसके सबसे ज़बरदस्त हैक्स की बात करेंगे आज, जिससे आपको एक बेस्ट हुडी लो बजट में मिले। आप एक कॉमन क्राउड से हटके बिल्कुल स्टाइलिश प्रो मैक्स लगो और ओवरसाइज्ड हुडी ट्रेंड के बारे में भी बात करेंगे। मतलब कि Hoodies और स्वेटशर्ट्स पे आप पीएचडी करने वाले हो आज। और वीडियो के बिल्कुल एंड की बोनस टिप में मैं आपको बेस्ट हुडी आउटफिट्स और top three best low budget hoodies भी बताऊँगा तो पूरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो बेसिकली स्वेटशर्ट्स और Hoodies में ये फ़र्क होता है कि जो स्वेटशर्ट्स होती हैं वो एक तरीके से मोटी कॉटन की लॉन्ग स्लीव्स की टी शर्ट्स होती हैं, जिनके हाथों में और बॉटम में कफ्स होते हैं। और वहीं जो Hoodies होती हैं वो स्वेटशर्ट्स ही होती है, लेकिन बस पीछे एक हुड होता है उनके एक्स्ट्रा इसी बेसिस पे फ़र्स्ट पॉइंट आता है size and fit of the hoodie अब देखो हम सब लोग hoodies and sweatshirts winter में ही पहनते हैं तो ऑब्वियसली ताकि वो हमको ठंड से प्रोटेक्ट करे, उनका मोटा होना ज़रूरी है। लेकिन मोटे मोटे के चक्कर में कई लोग बिल्कुल बोरी जैसी Hoodies खरीद के ले आते हैं। अब बताओ इसको पहन के कौन स्टाइलिश दिख सकता है भला? तो मेरा सजेशन आपके लिए ये है कि आप एक फीजेबल थिकनेस की Hoodies ही परचेज करें, ताकि आप उनको लेयर करके भी पहन सकें और कतई बॉम्ब लगे। इनके फिट की बात करें हम तो बिल्कुल टाइट Hoodies और स्वेट शर्ट्स आपको अनकंफर्टेबल करेंगी तो आप वो प्रेफर मत करना। आपके ऊपर एक परफेक्ट फिटिंग वाली हुडी वही कहलाएगी कि जब आप अपने हाथ ऊपर करें तो वो हुडी बिल्कुल ऊपर तक नहीं चढ़ जाए। वहीं अगर हम ओवर साइज्ड ट्रेंड्स की बात करें Hoodies में, जो कि हमारा सेकंड पॉइंट है तो अगर आप ओवर साइज्ड Hoodies का ट्रेंड फॉलो करना चाहते ही हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने ट्रू साइज़ से दो साइज़ ऊपर की Hoodies खरीदना। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको एल साइज़ आता है तो आप डबल एक्सएल खरीद सकते हैं। इससे बड़े साइज़ की हुडी मत खरीदना, सही बता रहा हूँ, ऐसा लगेगा शादी का टेंट पहन के घूम रहे हो। लेकिन ओवर साइज्ड Hoodies और स्वेटशर्ट्स का ट्रेंड आप तभी फॉलो करेंगे जब आपके पास बेसिक कलर के असेंशियल वेल फिटेड Hoodies पहले से ही होंगी। Point third best colours for hoodies and sweatshirts black grey navy olive जैसे कलर्स हमेशा अच्छे लगेंगे Hoodies और स्वेटशर्ट्स पे। लेकिन एक नॉर्मल पब्लिक से दो स्टेप और स्टाइलिश दिखने के लिए Hoodies के अंदर आप साइड स्ट्राइप्स वाली Hoodies प्रेफर कर सकते हैं इस सीज़न में, जो कि मेरी फेवरेट हो रखी है। इनकी खास बात यह है कि अगर आप इनको सोलो पहनोगे तो ज़्यादा स्टाइलिश तो लगोगे ही। ऊपर से जब आप इनको लेयरिंग करके पहनोगे तो आपकी स्ट्राइप्स भी छुप जाएँगी तो ऐसा लगेगा आपने सॉलिड Hoodies पहन रखी हैं। सॉलिड कलर्स लेने के अलावा अगर आपकी और इच्छा है तो आप कलर ब्लॉक वाली Hoodies जो कि बहुत स्टाइलिश लगती है, या फिर पेस्टल कलर की लाइट कलर की Hoodies भी परचेज कर सकते हैं। लेकिन स्ट्रिक्टली ब्राइट कलर की Hoodies बिल्कुल परचेज मत करना। अगर आपने कर ली तो आपको पता है ना आप किसकी तरह लगोगे। और ग्राफिक्स और प्रिंट्स वाली Hoodies अगर आप हफ़्ते में तीन दिन भी पहन के चले गए तो लोग सोचेंगे इसके पास कपड़े ही नहीं है, फालतू में फ़ैशन फ़ैशन करता रहता है। स्वेटशर्ट्स के केस में भी आप साइड स्ट्राइप्स वाली स्वेटशर्ट्स प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन आपकी जो सॉलिड स्वेटशर्ट्स होती हैं वो ज़्यादा क्लासी होती हैं, जिसको आप शर्ट के ऊपर चीनोस के साथ भी पहनोगे तो भी बहुत अच्छे लगोगे। तो स्वेटशर्ट्स में तो आप पहले क्लासी कलर्स ही लेना बिल्कुल solid. Point four chained versus pull over hoodies. ये टोटली आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है कि आपको बिना चेन वाली यानी कि पुल ओवर हुडी या फिर चेन वाली hoodies कौन सी ज़्यादा अच्छी लगती हैं? वैसे जो बिना चेन वाली यानी कि पुल ओवर hoodies होती हैं, वो लेयरिंग करने के लिए बेस्ट ऑप्शन होती हैं और इन्हीं को आप मल्टीपल स्टाइल से बहुत इजीली पहन सकते हो। वहीं जो चेन वाली hoodies होती है, उनमें आप लेयरिंग करना भी मत और उनमें अच्छी भी नहीं लगती। आप ज़्यादा से ज़्यादा उनको चेन बंद करके या फिर टी शर्ट के ऊपर चेन खोल के पहन सकते हैं कूल लगने के लिए। मुझे पर्सनली बिना चेन वाली ज़्यादा पसंद है, आप कमेंट्स में बताना आपकी favourite. Point five hoodie and sweatshirt purchasing tips. अब देखो, अगर आपको hoodies और स्वेटशर्ट्स एक साथ खरीदनी है तो आप ये ट्राई करना कि आप जिस कलर की hoodies खरीदोगे, उससे थोड़ी डिफरेंट कलर की स्वेटशर्ट्स खरीदना। यानी कि अगर आपने नेवी और ग्रे हुडी खरीदी है, या फिर ब्लैक और व्हाइट साइड स्ट्राइप्स वाली हुडी खरीद ली तो आप स्वेटशर्ट्स में थोड़ा डिफरेंट कलर यानी कि मरून कलर या ऑलिव कलर ले सकते हैं। इस तरीके से आपके काफ़ी ही सारी outfits from casual to semi formal आप बना सकते हो बिल्कुल सही बजट में। बट अगर आपका सुपर टाइट बजट है तो आप बिल्कुल ही थर्ड क्लास सस्ती हुडी बिल्कुल परचेज मत करना। एक सीज़न के बाद ही उसका कलर फेड होने लग जाएगा, वो ढीली होने लग जाएगी। इसलिए क्वालिटी इंपॉर्टेंट रहेगी। लेकिन आपको टाइट बजट में एक तोड़ू ऑल्टरनेटिव बताता हूँ, जो कि है रिवर्सिबल hoodies. डेफिनेटली आप इस एक हुडी से मल्टीपल आउटफिट्स बनाना, लेकिन शर्त यह है कि रिवर्सिबल hoodies के दोनों कलर सोबर होने चाहिए और ऑब्वियसली क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज मत करना। बेस्ट रिवर्सिबल hoodies का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। Point six pairing in hoodies and sweatshirts. Hoodies and sweatshirts को पेयर करके आउटफिट्स बनाने की बात करें तो आप दोनों को ही इजीली शॉर्ट्स के साथ, चीनोस के साथ, जॉगर्स के साथ, जीन्स, कार्गोज किसी के साथ भी पहन सकते हैं। और अपर वेयर्स में ब्लेजर्स के साथ, फ्लैनल्स के साथ, एप्पल कट टी शर्ट के साथ, डेनिम जैकेट, बॉम्बर जैकेट किसी के साथ भी पेयर कर सकते हैं। जनरली स्वेटशर्ट्स थोड़ी ज़्यादा क्लासियर ऑप्शंस होती हैं hoodies से, तो आप सॉलिड कलर की स्वेटशर्ट्स किसी पार्टी या फ़ंक्शन में भी पहन के जा सकते हैं। फाइनली वीडियो की बोनस टिप की best hoodies और स्वेटशर्ट्स आउटफिट में हर ओकेजन के हिसाब से ये आउटफिट्स आपकी स्क्रीन पे हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बजट ऑप्शंस के लिए सॉलिड hoodies और स्वेटशर्ट्स की कंपनीज़ आपकी स्क्रीन पे हैं। वहीं कलर ब्लॉक्ड और साइड स्ट्राइप्स hoodies और स्वेटशर्ट्स के लिए ये कंपनीज़ मेरे हिसाब से बेस्ट है। इन सबके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगे आपको। लेटेस्ट 2021 की बेस्ट ट्रेंडी जैकेट्स की वीडियो देखने के लिए लेफ़्ट बॉक्स पे क्लिक करना और अपने ओल्ड क्लोथ्स को बिल्कुल नए जैसा कैसे बनाए ये देखने के लिए राइट बॉक्स पे क्लिक कर सकते हैं।